क्या आपके दिमाग में कभी ये सवाल आया कि internet kaise kam karta hai, internet कैसे हम तक पहुंचता है, या फिर internet को कंट्रोल कौन करता है, internet असल में है क्या? तो इस तरह के सवालों के जवाब अक्सर हमारे दिमागों में आते हैं। तो आज की इस वीडियो के अंदर हम internet के बारे में मज़ीद एक्सप्लोर करेंगे और मज़ीद जानेंगे कि internet असल में है क्या और ये किस तरीके से काम करता है, हम तक कैसे पहुंचता है, या फिर इसको कंट्रोल कौन करता है, या internet हमको कंट्रोल करता है। तो इस तरह के सवालों के जो जवाब हमारे दिमागों में अक्सर आते हैं, आज की इस वीडियो के अंदर हम इसको ही डिस्कस करेंगे और मज़ीद देखते हैं कि internet के बारे में हमें क्या मिलता है, क्या इन्फॉर्मेशन है। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूँ, माय नेम इज़ शब्बीर और आप देख रहे हैं मुझे मेरे चैनल Shabir Sharrow पे। गाइस, वीडियो के टॉपिक की तरफ चलते हैं। Without waste your and my time, let's get started. Number one, सबसे पहले हम ये देखेंगे कि internet काम कैसे करता है। तो इसके कॉन्सेप्ट को समझने के लिए इसकी एग्जांपल लेंगे, बजाय कि हम इसकी थ्योरी की तरफ जाएं और कॉम्प्लेक्स क्रिएट करें। कुछ लोगों को थ्योरी की समझ नहीं आती, हम उसको एग्जांपल से समझने की कोशिश करेंगे। मोबाइल से एक वीडियो रिकॉर्ड करें जो कि वन जी बी की है, ठीक है। एक वीडियो रिकॉर्ड कर ली जो Facebook के ऊपर आपने अपलोड कर दी। अब वो जो अपलोड हो गई है, फिर अपलोड होने के बाद अपने मोबाइल से उसको डिलीट कर दें, तो क्या वो जो डिलीट आपने अपने मोबाइल से की है, या मोबाइल गुम गया या तोड़ दिया आपने, तो क्या वो जो वीडियो आपने Facebook के ऊपर अपलोड कर रखी है, तो वो क्या वन जी बी की जो वीडियो है वो डिलीट हो जाएगी वहाँ से? बिल्कुल नहीं होगी, क्योंकि वो Facebook के ऊपर अपलोड हो चुकी है। और वो Facebook के ऊपर जो अपलोड हो चुकी है, जाहिर सी बात है जो आपकी वन जी बी की जो वीडियो है वो स्पेस ले रही है वन जी बी, या वो जगह घेर रही है, स्टोरेज ले रही है, जिस तरह आपके मोबाइल में ले रही थी वन जी बी, और उस तरह वो Facebook के ऊपर ले रही है। वो Facebook जो आपको स्टोरेज की जगह दे रहा है वो कैसे दे रहा है? वो बेसिकली वो एक data center के थ्रू, data center आपकी जो वीडियो data center में चलेगी, वो data center के अंदर क्या होता है, बड़े बड़े कंप्यूटर्स होते हैं, बड़े बड़े सर्वर्स होते हैं, सर्वर मशीन्स होती हैं। वो सर्वर मशीन्स क्या काम करती हैं, वो बड़ी एडवांस किस्म की मशीन्स होती हैं, एडवांस किस्म के कंप्यूटर्स होते हैं, ठीक है। अब वो आपके डाटा कंटेंट को होस्ट कर रहे होते हैं। वो लाइक वो अमेरिका के अंदर एक data center है, उसके अंदर मशीन्स लगी हैं, उसके अंदर कहीं ना कहीं जाके आपकी वो वीडियो पड़ी हुई है, ठीक है। अब समझने की बात यह है कि एक data center के अंदर आपका कंटेंट पड़ा है, ठीक है। अब वो वहाँ जाके अपलोड होगी। समझने की बात यह है कि मैंने यहाँ से वीडियो को अपलोड किया है, अपने मोबाइल में भी नहीं रखा, और वो जाके अमेरिका के data center के अंदर अपलोड हो गई है। ये कैसे पॉसिबल हुआ? इसको ही समझने के लिए हम ये एक छोटी सी एग्जांपल लेंगे। लेकिन ये उसी तरह पॉसिबल हो जाता है जैसे एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर के अंदर फाइल शेयर करता है बंदा, और उसी तरह मोबाइल से एक मोबाइल से दूसरे मोबाइल के अंदर फाइल शेयर करता है, तो वो हो जाती है। तो एक नेटवर्क बनाने के लिए हम उस बिल्डिंग की तरफ ही जाएंगे, सौ कंप्यूटर्स लगाए, सौ कंप्यूटर्स आपस में बात कर सकते हैं। किस तरीके से? जब हम उसके अंदर एक नेटवर्क बनाएंगे। नेटवर्क बनाने के लिए हमें मल्टीपल networking डिवाइसेस चाहिए होती हैं, हार्डवेयर चाहिए होता है, उसके अंदर कॉन्फ़िगरेशन चाहिए होती है, राउटिंग एंड स्विचिंग होती है। लाइक उसको हार्डवेयर के अंदर बहुत सारी मल्टीपल चीज़ें होती हैं, राउटर्स होते हैं, networking स्विचेस होते हैं, हब्स होते हैं, और सर्विस मशीन्स भी होती हैं, बहुत सारे। बेसिकली कोई नेटवर्क बन जाता है हार्डवेयर के थ्रू। हार्डवेयर लगाएंगे, नेटवर्क बन जाएगा। अब उस नेटवर्क के थ्रू आप एक दूसरे कंप्यूटर से बातचीत कर सकते हैं। जिस तरह मैंने आपको एग्जांपल दी कि एक कमरे के अंदर दो मोबाइल्स के थ्रू, ब्लूटूथ के थ्रू आप एक फ़ाइल को दूसरे मोबाइल से, एक मोबाइल से दूसरे मोबाइल के अंदर फ़ाइल शेयर करते हैं, उसी तरह कंप्यूटर्स के नेटवर्क के अंदर एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर के अंदर डाटा शेयर कर सकते हैं। एक वायर बिछाते हैं एक बिल्डिंग से दूसरी बिल्डिंग के अंदर नेटवर्क बनाने के लिए, वो आपस में कनेक्ट करने के लिए एक वायर का इस्तेमाल करेंगे जो कि पहले वाले सौ कंप्यूटर्स दूसरे सौ कंप्यूटर से बात कर सकते हैं। कोई भी कंप्यूटर दूसरे कंप्यूटर से उधर से दूसरी बिल्डिंग के कंप्यूटर से बात कर सकता है और दूसरी बिल्डिंग का कंप्यूटर पहले वाले कंप्यूटर से बिल्डिंग के बात, मतलब आपस में एक दूसरे से बात कर सकते हैं। अब ये तो दो बिल्डिंग्स हो गई। इसी तरह वो एक्सपेंड करते हैं जो चार बिल्डिंग्स, पांच बिल्डिंग्स, छः बिल्डिंग्स और उनके साथ वायर्स लगाते जो कनेक्ट करते जो वो आपस में बनते जाएंगे, नेटवर्क बनाते जो हार्डवेयर लगाते जो वो नेटवर्क बन जाएगा। तो ये जो नेटवर्क है ना बेसिकली यही पूरी दुनिया में फैला हुआ है। ये जो नेटवर्क इसको इंफ्रास्ट्रक्चर कहते हैं, जो दुनिया के अंदर नेटवर्क बना हुआ है और आपस में इंटरकनेक्टेड है और वो internet बिकता है। अब internet बिकता कैसे? समझ लो कि इंडिया के अंदर एक वायर गुजर रही है और पाकिस्तान के अंदर internet नहीं है। अब मैं कहता हूँ इंडिया मुझे नज़दीक है और मैं internet ले, लेना चाह रहा हूँ, पूरी दुनिया के साथ कनेक्ट होना चाहता हूँ, तो वो एक वायर के थ्रू मुझे internet आ जाता है। फॉर एग्जांपल मैं इंडिया को कहता हूँ कि मुझे internet चाहिए। Internet बिकता भी ऐसे है कि वायर चाहिए होती है, मैंने कनेक्शन लेना होता है, मैं कनेक्शन ले लेता हूँ और मेरे पास कनेक्शन आ जाता है। और फिर एक कनेक्शन लेने के बाद वो इंडिया का जो कनेक्शन है वो पूरी दुनिया के साथ है, मैं उसको इंडिया को पे करता हूँ, वो मुझे कनेक्शन दे देता है। फिर वो कनेक्शन आएगा कुछ I S Ps के पास। वो I S Ps कौन होंगे? वो मिल, पहले पहले कराची में आएगा, कराची के बाद वो लाहौर तक आएगा, फाइबर के थ्रू आएगा, ठीक है। वो पहले P T C L लेगा, फिर उसे वतीन लेगा, फिर उसे Jazz लेगा, फिर उसे बहुत सारी कंपनीज लेंगे। और ये जितनी भी कंपनीज होती हैं वो I S Ps होती हैं, लाइक internet सर्विसेज प्रोवाइडर होते हैं। जितने भी internet सर्विसेज प्रोवाइडर होते हैं वो आपको आपके घरों तक internet पहुंचा रहे होते हैं, वायरलेस के थ्रू पहुंचा रहे होते हैं और वायर के थ्रू भी पहुंचा रहे होते हैं। लाइक वायरलेस इसी तरह के जैसे आपके राउटर से आपको वायरलेस सिग्नल के थ्रू और रेडिएशन के थ्रू, वायरलेस वेव्स के थ्रू आपको मिल रहा होता है internet, और ये लिमिटेड होता है। वायरलेस internet जो होता है वो लिमिटेड होता है और जो बाय वायर internet होता है वो थोड़ा सा लंबा डिस्टेंस तक जा सकता है, और जो फाइबर होता है वो बहुत ज़्यादा होता है। लाइक कैट सिक्स की बात करें तो कैट सिक्स की लिमिटेशन है कि वो दो सौ, तीन सौ दो सौ मीटर से ज़्यादा आप उसके ऊपर डाटा ट्रेवल नहीं कर सकते। और जो फाइबर होती है उसके ऊपर आप फाइव हंड्रेड किलोमीटर तक आप उसके ऊपर डाटा ट्रेवल करवा सकते हो। फिर डिवाइसेस लगाने के बाद और आगे उसको एक्सपेंड कर सकते हो। आपने अपने मोबाइल से जो वीडियो रिकॉर्ड की वन जी बी की, वो जाके Facebook के अमेरिका के अंदर data center के अंदर जाके वो अपलोड हो गई, ठीक है। अब आप उसे डाउनलोड भी कर सकते हैं, अपलोड भी कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन वो यहाँ से कैसे गई? वो यहाँ से ऐसे ही पॉसिबल हुई जब आपके पास वायरलेस कनेक्शन है। सिम को जब चलाते हैं तो उसका सिग्नल आता है, सिग्नल जो आता है वो आपको रेडियस रेडिएशंस के थ्रू आता है, वेव्स के थ्रू आता है। जब आप उसके साथ कनेक्ट होते हैं तो वो जो सिग्नल है वो वायर के साथ ही कनेक्टेड होता है। बेसिकली वो वायर होती है जो कि पोल के ऊपर जाती है और पोल के ऊपर डिवाइस लगती है, फिर वो वेव्स बनाता है और फिर आप उसके साथ अपनी सिम के थ्रू कनेक्ट होते हैं, ठीक है। तो बड़ा सिंपल सा प्रोसेस है। अब वो जो वायर के थ्रू नीचे Jazz का वोडाफोन या टाटा कंपनी है या कोई zong की कंपनी है, वो उन्होंने जो internet ले रखा होता है वो बाय वायर्ड ही आ रहा होता है, या पॉसिबल है कि उनको भी वेव्स के थ्रू मिल रहा हो internet. लेकिन वेव्स वाले internet के ऊपर लिमिटेशंस होती हैं, क्योंकि उसकी स्ट्रेंथ जो होती है ना लिमिटेड होती है। और जो केबल वाला internet होता है ना बेसिकली क्या फाइबर ऑप्टिक्स वाला, वो उसकी जो लिमिट्स होती हैं वो बहुत ज़्यादा होती हैं। वो आप एक कंट्री से दूसरे कंट्री और दूसरे कंट्री से तीसरे कंट्री तक भी लेके जा सकते हैं फाइबर ऑप्टिक्स के ऊपर। फाइबर ऑप्टिक्स को देखना हो सीखना हो तो वो एक डिफरेंट टॉपिक है। नेटवर्क हमने समझ लिया, अब यहाँ पर हम समझेंगे कॉन्सेप्ट नंबर टू को। और कॉन्सेप्ट नंबर टू ये है कि हमारे पास internet पहुँचता कैसे है, ठीक है। internet पहुँचने का जो तरीका है, हम हम उसकी रसाई कैसे हासिल करते हैं और वो हमारी रसाई कैसे हासिल करता है। जब मैं सिंपल से एक इंफ्रा नेटवर्क तो बना ही हुआ है, अब मैं सिंपल Google के ऊपर जाके टाइप करता हूँ W W dot Facebook dot com, तो वो एक पैकेट जनरेट होता है, वो एक पैकेट लिंक का जनरेट होता है, कमांड का जनरेट होता है, जो कि मेरे पैकेट को उठा के वो Facebook के data center के ऊपर जाके हिट मारता है कि ये मुझे बंदा सर्च कर रहा है इस आईडी से, तो उसका रिप्लाई वो हमारे इंटरफेस हमें दिखाता है, जो उसका रिप्लाई लेके आता है रिसीविंग पैकेट में। दो तरह के पैकेट्स होते हैं, एक सेंडिंग पैकेट होता है और एक रिसीविंग पैकेट्स होते हैं। तो ये रिप्लाईज लेके आते हो, ये लेके जाते हैं, आपका क्वेश्चन लेके जाते हैं और रिप्लाईज लेके आते हैं जवाब के थ्रू पे, तो इंटरफेसेस नज़र आते हैं, ठीक है। वो इंटरफेसेस जो होते हैं वो आपके कंप्यूटर्स पे शो कर रहे होते हैं, आपके लैपटॉप पे शो कर रहे होते हैं, और वो जो स्पेसिफिक स्पेसिफिक आपने लिंक चीज़ चलानी होती है वो उसके data center से आ रही होती है, या उसी के कंप्यूटर से आ रही होती है, या उसी की होस्टिंग से आ रही होती है, ठीक है। जो पैकेट्स हैं एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर को आइडेंटिफाई कैसे करते हैं, बीच में चाहे वो हज़ारों कंप्यूटर्स आ जाएं, लेकिन उसने जाके उस कंप्यूटर से हिट करना है जिस कंप्यूटर की उसने कमांड दी है, तो विद इन एम एस सेकेंड की स्पीड के अंदर वो आपको रिप्लाई आता है। वो कैसे आता है, वो आप जब उसके ऊपर सेंड करते हो तो वो एक आइडेंटिफाई इस तरीके से करता है, क्योंकि उसके पीछे प्रोटोकॉल चल रहे होते हैं, मल्टीपल प्रोटोकॉल्स होते हैं। लाइक जैसे मैंने पैकेट्स का प्रोटोकॉल बता दिया कि एक पैकेट आप भेजते हो और एक रिसीव करते हो, ठीक है। इसी तरह जो DNS होता है, यानी कि जो आपने W W dot com Facebook dot com लिखा है वो एक DNS है, यानी कि डोमेन नेम है, domain name server domain name है, ठीक है। अब वो जो नेम है वो एक प्रोटोकॉल है। अब वो प्रोटोकॉल इसी तरह आईपी है। अब आईपी को समझेंगे, आईपी क्या है। अब आईपी जो होता है वो एक समझ लें कि आप एक मुल्क के शहरी हैं, आप एक मुल्क के शहरी हैं और आपको आईडी कार्ड दिया जाता है। उस आईडी कार्ड के ऊपर आपका नाम होता है और आपका नंबर होता है, और वो नाम और नंबर पूरे मुल्क के अंदर आपका किसी से मैच नहीं कर रहा, इवन कि वो पूरी दुनिया में किसी से मैच नहीं कर रहा होता। इसी तरह वो डोमेन नेम होता है, ठीक है, डोमेन नेम होता है और वो आईपी होता है जो आपके डोमेन नेम से आपके आईपी के थ्रू आपका हिट मारता है Facebook के data center पे जाके, और वो फिर आपको रिप्लाई देता है। और ये गेट उसके पीछे पूरा का पूरा प्रोटोकॉल होता है। फिर आपका डिवाइसेस होती है, मल्टीपल डिवाइसेस होती है, गेटवेज होते हैं। लाइक राउटर लगा है तो राउटर क्या है, गेटवे है।
वो एक गेटवे आपको आइडेंटिफाई करने का प्रोटोकॉल है, आपके मैक एड्रेस को लेके जाता है, आपके प्रोटोकॉल को बनाता है, आईपी प्रोटोकॉल को बनाता है। फिर DNS जो एक डिफरेंट स्टोरी है, तो इसके ऊपर स्टैंडर्ड्स होते हैं, कुछ मल्टीपल प्रोटोकॉल्स हैं, इनको समझना होता है, ठीक। और यहाँ पर हम समझेंगे कॉन्सेप्ट नंबर थ्री कि कॉन्सेप्ट नंबर थ्री में ये देखेंगे कि internet कंट्रोल कौन करता है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि इसके ऊपर एक नेटवर्क बनाए, फिर दूसरा नेटवर्क बनाए और आपस में कनेक्ट कर दें, ठीक है। अब एक नेटवर्क बनाने वाला दूसरी बिल्डिंग, एक बिल्डिंग के अंदर नेटवर्क है और दूसरा भी नेटवर्क है। अब चाहता है जो बिल्डिंग ए वाला चाहता है कि बिल्डिंग बी से वो कनेक्शन ले ले, तो वो जो कनेक्शन वो बिक तो ज़रूर सकता है, लेकिन उसका मालिक कोई भी नहीं हो सकता। मालिक कैसे होगा? मालिक कोई भी नहीं है इसका। हाँ, अलबत्ता internet इस तरह बिकता है कि एक बिल्डिंग वाला दूसरी बिल्डिंग को नेटवर्क दे दे, तो इधर से नेटवर्क इधर गया, इधर से आगे गया, फिर उधर से आगे गया, तो सारी दुनिया के सारे फिर या तो फिर सारे मालिक हैं, जितने भी नेटवर्क वाले हैं सारे मालिक हैं, जितने भी कनेक्शन बने, जिसके पास भी कंप्यूटर वो मालिक है वो अपने नेटवर्क का। तो ये बेसिकली internet बिकता ज़रूर है, इसका मालिक कोई नहीं है। हाँ, अलबत्ता कुछ ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो इसके ऊपर काम करती हैं, जो कि प्रोटोकॉल्स और कुछ स्टैंडर्ड्स के ऊपर काम करती है, जो कि पूरी दुनिया फॉलो करती है उसको। लाइक आईकैन एक कंपनी है, आईकैन कंपनी का काम क्या है कि उसने डोमेन नेम जो होते हैं, जो कि DNS होता है, basically domain name W W dot Facebook dot com, ये एक डोमेन नेम है जो कि पूरी दुनिया में एक है। और अगर इसको सर्च करेंगे, ट्विटर तो नहीं खुल जाएगा, यूट्यूब तो नहीं खुल जाएगा, इसके ऊपर खोल, इसको खोलेंगे तो इसका, इसका जो खोलने से आपको इंटरफेस मिलेगा वो Facebook का ही मिलेगा। इसी तरह बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो काम करती हैं प्रोटोकॉल्स के ऊपर। लाइक एक और मैं आपको यहाँ पे एग्जांपल दे देता हूँ, अ, मैं आपको मैन्युफैक्चरिंग कंपनी की एग्जांपल दे देता हूँ। जितनी भी डिजिटल डिवाइसेस होती हैं जिनसे आप internet यूज़ करते हैं, मोबाइल है, लैपटॉप है, कंप्यूटर है, टैबलेट्स, जितने भी और, ये सब जब मैन्युफैक्चरिंग कर रहे होते हैं तो इन मैन्युफैक्चरिंग के दौरान इनके ऊपर एक नंबर अलॉट किया जाता है जिसे हम मैक एड्रेस बोलते हैं। वो मैक एड्रेस जो होता है वो एक कंपनी जो कि ट्रिपल आई ई है जो वो असाइन करवाती है। और ये जितनी भी ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं ये सारी कह लो कि नॉन प्रॉफिटेबल होती हैं। और होपफुली आपको समझ आई होगी कि internet kaisa kam karta hai, internet हम तक पहुंचता कैसे और फिर internet को कंट्रोल कौन करता है। तो होपफुली समझ आ चुकी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करके चैनल को कर दे सब्सक्राइब, ताकि हर आने वाली इस तरह की वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। थैंक यू सो मच, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।